Hello friends and welcome back to my channel. आज मैं कोई डीआईवाई नहीं लेके आई हूँ, मैं लेके आई हूँ बेहतरीन किचन टिप्स आपके लिए जो आपका काम आसान करेगा और आपका वक्त भी बचाएगा। ये किचन टिप्स बहुत ही अमेजिंग है, अगर आप इसे रेगुलरली यूज़ करते हैं तो आपका काफ़ी सारा टाइम बच जाएगा और आप कर सकते हैं आपको जो पसंद है वो चीज़। तो ज़रूर आप ये वाला किचन टिप्स देखिए, अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक भी कीजिएगा और दूसरों को भी शेयर करिएगा फ्रेंड्स, ताकि वो भी अपनी हॉबीज़ को परस्यू कर सके। तो चलिए बढ़िया से ये किचन टिप्स देखते हैं जो आपकी लाइफ को बना देंगे इजी। चलिए फ्रेंड्स टिप नंबर वन देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने चौली की सब्जी को वॉश करके ड्राई कर लिया है। इनफैक्ट आप कोई भी लीफी वेजिटेबल को इस तरह से ड्राई कर सकते हैं वॉशिंग मशीन में। इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी शेयर किया हुआ है फ्रेंड्स, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी और आई सेक्शन में भी दूंगी, ज़रूर देखिए। बहुत ही अनोखा तरीका है सब्जियों को ड्राई करने का। सब्जी को निकाल लेते हैं हम बास्केट में। फ्रेंड्स दो मिनट के लिए इसी तरह से रखूंगी मैं, ताकि अगर थोड़ा सा भी इसमें मॉइस्चर हो तो वो भी निकल जाए, वो भी सूख जाए। वैसे हंड्रेड परसेंट सूख चुकी है वेजिटेबल, ये देख सकते हैं कितनी फ्रेश और क्लीन है, बिल्कुल भी मुरझाई नहीं है। वॉशिंग मशीन में धोया है फ्रेंड्स मैंने इसे। अब मैं यहाँ ये जिप पाउच लूँगी। ये जो नमकीन का पैकेट होता है वो फेंकना नहीं चाहिए, इसे मैंने वॉश कर लिया है अच्छी तरह से और ड्राई भी कर लिया है, बिल्कुल भी इसमें मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। तो यहाँ मैं ये सब्जी को इसमें स्टोर करने वाली हूँ और जिप को बंद करने वाली हूँ। जिप पाउच वैसे तो मार्केट में भी मिल जाते हैं, बट ये वाले पाउचेस भी इक्वली काम करती है। तो यहाँ मैं वैक्यूम कर रही हूँ, सारी हवा हमें निकाल लेनी है सब्जी में से। तो ये रहा आपका सब्जी स्टोर करने का बहुत ही अनोखा तरीका। आप कई हफ्तों तक इस वेजिटेबल को फ्रेश रख सकते हैं। फ्रेंड्स बिलीव मी, ये आपकी जगह भी कम आ, रोकेगा फ्रिज में, और इसको फ्रिज में ही स्टोर करना है फ्रेंड्स, और ये एकदम फ्रेश और अच्छी रहेगी आपकी सब्जी। ज़रूर ट्राई कीजिए ये वाला टिप, और अगर आप ट्राई करेंगे तो मुझे कमेंट भी करिएगा। चलिए फ्रेंड्स टिप नंबर दो बता देती हूँ, वो है लेमन्स के ऊपर। लेमन को आप कई महीनों तक कैसे स्टोर कर सकते हैं और कैसे इसे फ्रेश रख सकते हैं लंबे समय के लिए। तो ये देखिए, मैंने ये डेढ़ महीने पहले लाया था ये लेमन, और कितना फ्रेश है, बिल्कुल इसी तरह से दिख रहा है जैसे अभी लेके आई हूँ मार्केट से। तो इसे स्टोर करने के लिए हमें चाहिए थोड़ा सा कुकिंग ऑयल, कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं आप जो आप यूज़ करते हो खाना बनाने के लिए। और इस तरह से आपको लेमन के ऊपर कोट कर लेना है। ये देख सकते हैं आप, एक बूंद में कई सारे नींबू कोट हो जाते हैं फ्रेंड्स। बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं लगाना है, थोड़ा सा ऑयल लगाना है। फिर आपको लेना है टिश्यू पेपर फ्रेंड्स, और इसको रैप करने का तरीका आप ज़रूर देखिए। लेमन को बीच में रखिए और इस तरह से आपको इसको रैप करना है।
ये एक पॉकेट सा बन गया है और हमारा लेमन रैप हो गया है। चलिए फिर से बता देती हूँ मैं, आपको लेमन को सेंटर में रखना है और आपको चार फोल्ड करने हैं। ये देखिए, आप देख लीजिए, मैंने स्लो मोशन में ये बता दिया है आपको। इसी तरह से आपको सारे लेमन को फोल्ड करके अलग अलग टिश्यू पेपर में रख देना है। कई महीनों तक ये आपके लेमन एकदम फ्रेश रहेंगे और जूसी भी रहेंगे, बिल्कुल काले नहीं पड़ने वाले हैं। एयर टाइट कंटेनर लेंगे या आप जो भी यूज़ करते हो डब्बा, उस डब्बे के अंदर इस लेमन को रख दीजिए और ये कई महीनों तक आपके चलने वाले हैं। बहुत ही फ्रेश रहेंगे आपके लेमन। एक लेमन निकालिए, यूज़ कीजिए। तो कैसे लगा आपको ये टिप, ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। चलिए टिप नंबर तीन बता देती हूँ फ्रेंड्स। जब आप कोई भी सब्जी बनाते हैं तो सबसे पहले आप हींग का तड़का लगाते हैं, बट ऐसा ना करके जैसे मैं बताऊंगी इस टिप में वैसे करेंगे तो आपकी सब्जी का टेस्ट डबल हो जाएगा। तो जो हींग है, जब आपकी सब्जी आधी पक जाए तब आपको इसमें चुटकी भर हींग डाल के इसे अच्छी तरह से मिला लेना है। इससे आपकी सब्जी का टेस्ट और भी बेहतर हो जाएगा और जो हींग के फ़ायदे हैं, हींग की जो गुडनेस है वो भी बरकरार रहती है। आपको डाइजेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं होंगे और हींग के सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। छोटा सा टिप है पर बहुत ही कमाल का टिप है, ज़रूर आप इसे ट्राई करके देखिएगा और मुझे कमेंट करिएगा। चलिए टिप नंबर फोर की बारी है। तो ये दूध के ऊपर है फ्रेंड्स। जब हम दूध गर्म करते हैं तो नीचे काफ़ी लग जाता है, तो उसके लिए आपको हैवी बॉटम वाला कोई भी आ, लेना है बर्तन और इसमें पानी ऐड करके इस तरह से आपको फैला लेना है पानी को। और दूध का पैकेट खोलते समय ज़रूर ध्यान रखें आप पूरा ये पैकेट को ना काटें, क्योंकि हम कचरे में फेंकते हैं तो गाय खा लेती है, तो ये अच्छी बात नहीं है। तो ये भी एक टिप है फ्रेंड्स। दूध को इस तरह से निकाल लीजिए और फिर आप इसको गर्म कर लीजिए, हल्की आंच पे, धीमी आंच पे इसको पूरा बॉईल कर लीजिए। ठंडे होने के बाद इसको फ्रिज में रख दीजिए। आपको जब यूज़ करना है आप दूध को यूज़ कीजिए और आप देखेंगे कि बिल्कुल भी आपके बर्तन के तले में नहीं लगा है दूध। ये देखिए, छोटी सी टिप है बट आप इसका ध्यान रखेंगे तो बिल्कुल भी तले पे नहीं लगेगा। ज़रूर आप इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइएगा। चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर फाइव बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है लहसुन कैसे आप छीले फटाफट और कैसे इसे महीनों तक के लिए स्टोर करें। तो इसके लिए आपको सबसे पहले लहसुन की कलियों को इस तरह से अलग करना है। बीच का जो हिस्सा है इसे हम फेंक देंगे, डिस्कार्ड कर देंगे। तो सारी लहसुन की कलियों को मैंने अलग कर लिया है फ्रेंड्स। इसके बाद एक बर्तन ले लेंगे और इसमें डालेंगे गुनगुना पानी। ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए फ्रेंड्स, हल्का गुनगुना पानी लेना है और इसमें डाल देंगे हम इन लहसुन की कलियों को। सबसे पहली बात कि आपके लहसुन के छिलके इधर उधर उड़ेंगे नहीं, इसे 15 से 20 मिनट तक सोख होने देंगे फ्रेंड्स। ये देखिए, मैं आपको बताती हूँ, ये मैंने महीने भर पहले ये छीले हुए लहसुन है फ्रेंड्स, ये ख़त्म हो गए हैं। मैंने काफ़ी इसे यूज़ कर लिया है, कितने फ्रेश लग रहे हैं जैसे अभी छीला हूँ। ये लहसुन आप महीने भर तक के लिए स्टोर करके रख सकते हैं इस तरह से। तो 15 से 20 मिनट हो गए हैं, हमारे लहसुन अच्छी तरह से सोख हो चुके हैं। अब इसको छुरी की हेल्प से हमें सिर्फ़ दो कट लगाने हैं और इस तरह से आसानी से लहसुन के छिलके उतर जाएँगे। दूसरा इसका अच्छा पॉइंट ये है कि आपके नाखून में वो जलन नहीं होगी। कई बार हो जाता है कि लहसुन छिलने के टाइम पे हमारे नाखून के आसपास है ना बहुत जलन होती है स्किन में, वो भी नहीं होगी, आपका काम फटाफट हो जाएगा। पर्सनली मुझे लहसुन छिलना बिल्कुल पसंद नहीं है, बट इस तरह से करती हूँ तो बहुत आसानी से और फटाफट हो जाते हैं। सारी लहसुन को छील लेंगे फ्रेंड्स। देखिए 10 मिनट के अंदर इतनी सारी लहसुन मैंने छील ली है। एक किचन का कपड़ा ले लेंगे, कोई भी किचन टॉल ले लेंगे और उस, इस लहसुन को हम इस तरह से ड्राई कर लेंगे क्योंकि ये गीली है। एकदम फ्रेश हो जाती है जब आप पानी में इसे डिप करते हैं फ्रेंड्स। इसे स्टोर करने के लिए हम कांच के कोई भी बॉटल ले लेंगे जो ड्राई होनी चाहिए। लहसुन को हम इसमें स्टोर कर लेंगे फ्रेंड्स। ये महीनों तक लहसुन रहेगी एकदम फ्रेश, बिल्कुल भी काली नहीं पड़ेगी। और ये आपको जब चाहिए तब आप यूज़ करिए और फिर इसे फिर से बंद करके फ्रिज में रख दीजिए। इसमें टिश्यू पेपर लगाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, महीनों तक ऐसे ही कांच की बोतल में ये फ्रेश रहेगी। कैसी लगी ये टिप ज़रूर आप ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके बताइएगा। फ्रेंड्स टिप नंबर छः काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ये आपका काफ़ी टाइम बचाने वाला है। तो इस तरह से आटा ले लेंगे और इसकी तीन लोई बना देंगे। फ्रेंड्स सुबह सुबह का टाइम होता है जब हमें ब्रेकफास्ट भी बनाना होता है, टिफ़िन भी बनाना होता है हस्बैंड के लिए, बच्चों के लिए, या तो अगर आप जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो काफ़ी ज़्यादा रोटी बनाने में ही हमारा टाइम जाता है। तो इस तरह से आपको घी ले लेना है और दो लोई पे आपको घी लगा देना है। सूखा आटा स्प्रिंकल करना है, फिर एक लोई रखनी है, फिर सूखा आटा स्प्रिंकल करना है और फिर तीसरी लोई रख के आपको इस तरह से एक बड़ी सी लोई बना लेनी है। इस तरह से प्रेस करना है जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ। फ्रेंड्स एक पराठे के टाइम में हम तीन पराठे बना रहे हैं एक साथ। सुबह सुबह बनाइए, लंच में बनाइए या डिनर में बनाइए, आपका काफ़ी टाइम बचेगा। आपको जो पसंद है आप फिर वो काम कीजिए, आपकी हॉबी को परस्यू कीजिए आप, और आपकी फैमिली के साथ भी आप टाइम स्पेंड कर सकती हैं। और गर्मी से भी आपको काफ़ी राहत मिलने वाली है। तवा गर्म है और जैसे आप नॉर्मल पराठा सेकते हैं उसी तरह से आपको इस पराठे को भी सेकना है। दोनों साइड अच्छी तरह से घी लगा के आपको पराठे को सेकना है। आंच मीडियम रखिएगा। तो इस तरह से आपको सेकना है। एक ही पराठे के टाइम पे फ्रेंड्स आपके तीन पराठे बनने वाले हैं। इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है, इससे अच्छा टिप और क्या हो सकता है। तो इस तरह से आपको दोनों साइड घी लगा के जैसे आप नॉर्मल पराठा सेकते हैं उसी तरह से इसे भी सेक लेना है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इसकी लेयर निकलना शुरू हो चुकी है। अच्छी तरह से सेकने के बाद हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं फ्रेंड्स।
ये देखिए लेयर ऑलरेडी निकल रही है और एक पराठे के टाइम पे हमने तीन पराठे बना दिए हैं। लेयर को अलग कर लेंगे फ्रेंड्स, ये एक हो गई, ये दो हो गई और ये बीच वाली तीन। बीच वाले के लिए सबसे ज़्यादा झगड़े होते हैं मेरे घर में, वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होती है, बट अगर आपको पसंद नहीं तो आप उसे इस तरह से फिर से कर सकते हैं। मेरे घर में तो ऐसे ही खाते हैं, इनफैक्ट बड़ों को भी काफ़ी ज़्यादा पसंद होती है क्योंकि वो काफ़ी सॉफ्ट होती है बीच वाली रोटी। तो ज़रूर आप ट्राई कीजिए ये वाला टिप। एक ही पराठे के टाइम पे आप तीन पराठे बना सकते हैं और गरम-गरम आपकी फैमिली को आप परोस सकते हैं पराठे। तो कैसे लगा ये टिप ज़रूर ट्राई करके मुझे कमेंट करके बताइएगा। चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर सेवन छोटा सा है, तो लेमन के ऊपर है ये टिप। तो लेमन जब हम आधा कट कर लेते हैं तो इस तरह से सूखने लगता है, तो थोड़ा सा ही अगर आपको जूस चाहिए तो पूरा लेमन काटने की क्या ज़रूरत है। तो इस तरह से आप दोनों हथेलियों के बीच में इसे इस तरह से सॉफ्ट कर लीजिए, ये देखिए इस तरह से। और फिर आपको क्या करना है, टूथपिक लेना है और इसमें एक होल बनाना है। बस एक होल बनाना है, पूरा लेमन आपको काटने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। और फिर आपको जितना लेमन जूस चाहिए उतना आप इस तरह से निचोड़ लीजिए। इससे आपका लेमन काफ़ी दिन तक फ्रेश रहता है फ्रेंड्स। थोड़े से जूस के लिए आप पूरा लेमन बिगाड़ने की आपको ज़रूरत नहीं है। फिर इस लेमन को पोंछ लीजिए आप और फिर ये देखिए होल का भी पता नहीं चलेगा। और इसे टिश्यू पेपर में जैसे मैंने आपको पहले बताया उसी तरह से इस लेमन को भी आपको बांध के रख लेना है फ्रिज में। तो ये लेमन काफ़ी टाइम तक फ्रेश रहेगा और थोड़े से जूस के लिए आपको इस तरह से लेमन बिगाड़ने की ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स, कैसे लगे आपको आज के मेरे ये किचन टिप्स? छोटे से थे पर बहुत ही काम के। अगर आप इसे रेगुलर आपके डेली लाइफ में इसे इंक्लूड करेंगे, आप इसे ट्राई करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका काफ़ी ज़्यादा वक्त बच रहा है और आप बन रहे हैं स्मार्ट। तो बनिए स्मार्ट, टाइम बचाइए और आपको जो पसंद है वो काम कीजिए। ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा इसमें से आपको कौन सी टिप सबसे ज़्यादा पसंद आई और आपके पास कोई नई टिप है तो भी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.